हाई एच टीम, भाई कैसे हैं आप? आई होप आप ठीक होंगे। आ, भाई ये वीडियो है जो मैंने 24 घंटे पहले आपसे एक क्वेश्चन किया है, जो हमारा सेशन चल रहा है क्वेश्चन एंड आंसर का, तो उसी से रिलेटेड है ये। तो पहला चीज़ ये है कि मैंने उसमें क्वेश्चन किया हुआ है, what is approach temperature and how to find out it. कैसे हमारा मतलब कि अप्रोच टेम्परेचर है क्या और कैसे इसको निकाला जाता है chiller में, ठीक है। तो पहली चीज़ आपने देखा होगा, अगर कोई भी भाई यहाँ पे कहने वाला इंटरव्यू दिया है तो उसको याद होगा, अगर chiller से रिलेटिव है तो उससे अप्रोच टेम्परेचर ज़रूर पूछा जाता है, 99%, ओके। तो मैंने जो क्वेश्चन किया उसमें वेरी गुड, आप लोगों ने बहुत अच्छा कमेंट दिया है भाई लोगों ने। तो उसमें देखिए, उसमें आप लोगों ने याद कीजिए, एक दो भाई हैं जो ये ये चीज़ बताया है कि अप्रोच है क्या, और 90 परसेंट जो आए हैं कमेंट उसमें यही आया हुआ है कि अप्रोच निकालते कैसे हैं, ठीक है। आप लोगों ने यही चीज़ बताया, condenser water saturation temperature, refrigeration जो भी है आप लोगों ने निकाल के बताया, ठीक है। तो दैट्स अ वेरी गुड यार, ठीक है। आप लोगों ने कुछ तो मेहनत की, <laughs> अब वो चीज़ मेहनत की आपके माइंड में है उतना चीज़ें, ठीक है, दैट्स वेरी गुड. तो देखिए पहली चीज़ आप ये समझ जाइए कि अप्रोच नि, निकालते कैसे, जो उसका एग्जैक्ट जो सामने वाले को अगर आपको बताना है कि हाँ अप्रोच अप्रोच निकालते कैसे हैं, तो ठीक है ये चीज़ याद रखें। देखिए अप्रोच निकाला कैसे जाता है, और अप्रोच अगर की बात करें तो मैक्सिमम कंडेंसर की बात की जाएगी की जाएगी क्योंकि आपकी कंडेंसेशन जो होगी, जो कंडेंसेशन वेपर से लिक्विड आपकी गैस बनेगी, वो चीज़ वो चीज़ वहीं से निकल के आती है। आपका chiller लोड पे जा रहा है या अनलोड हो रहा है, तो वहीं पे है कि सामने वाले को आपको ये बतानी है क्लाइंट को कि कंडेंसर रेफ्रिजरेंट सैचुरेशन टेम्परेचर, समझ गए, कंडेंसर रेफ्रिजरेंट सैचुरेशन टेम्परेचर यानी जो गैस हमारी वेपर से लिक्विड बन रही है उसका टेम्परेचर, और minus condenser water leaving temperature, बात समझ गए ना, condenser refrigerant saturation temperature minus condenser water leaving, जो हमारी कूलिंग टावर की तरफ हमारा वाटर जा रहा है हमारी गैस की हीटिंग को लेके उसका टेम्परेचर, ठीक है। तो जो आएगा वो हमारा अप्रोच टेम्परेचर रहेगा, ठीक है। इसकी रेंज होगी 0.5 डिग्री सेल्सियस से 3.5 डिग्री सेल्सियस के बीच में, और अगर फ़ारेनहाइट की बात हम करें तो 3 डिग्री फ़ारेनहाइट से लेके 9 डिग्री फ़ारेनहाइट के बीच में ये हमारी रेंज होनी चाहिए, ओके। और अब ये ये तो हमने जो निकाल दिया, अब इसको जो है आ, क्या कहते हैं, मतलब अप्रोच है क्या, तो अप्रोच एक सीधी सिंपल लैंग्वेज में बोली जाती है। अगर कोई पूछे कि अप्रोच है क्या, अगर क्लाइंट आपसे पूछ रहा है कि अप्रोच है क्या, आपने तो निकाला है, तो अप्रोच ये बताने का, approach is a indication of performance to chiller, यानी chiller की परफॉर्मेंस बताता है कि ये chiller कैसा चल रहा है, अच्छी कंडीशन में चल रहा है या लो कंडीशन में चल रहा है। यानी अगर आपका अप्रोच लेवल, अप्रोच टेम्परेचर जो है आपका चार डिग्री सेल्सियस से ऊपर जा रहा है तो इसका इसका सीधा मतलब है कि आपका chiller लोड पे चलेगा, ठीक है। वो हंड्रेड परसेंट लोड पे जाएगा, नाइन्टी फाइव परसेंट लोड पे जाएगा, जबकि लोड नहीं रहेगा फिर भी वो लोड पे जाएगा, क्योंकि आपकी गैस की कंडेंसेशन ठीक से नहीं हो रही है, इसलिए वो four point five degree Celsius, six degree Celsius, seven degree Celsius वो जाएगा, ठीक है। तो आपको यही बताना है कि chiller जो अप्रोच है वो इंडिकेशन है, वो एक रास्ता दिखाता है, हमें रास्ता बताता है कि ये आपका chiller कैसा चल रहा है, ओके। तो ये बताना है आपको कि chiller approach approach is indication of performance to chiller, यानी chiller की परफॉर्मेंस बताता है अप्रोच। ये आपका बेस्ट आंसर है, ठीक है, कि अप्रोच है क्या, ओके। Thank you. चलिए मैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए फिर से तैयारी करता हूँ जो मैक्सिमम पूछे जाते हैं, ओके। Thank you.